आज की वीडियो की ना मैं स्टार्ट स्टार्ट ही ऐसे कर रही हूँ, मतलब मैं आपको सबसे पहला एक सवाल ही पूछने वाली हूँ कि कौन-कौन Homebakers ऐसे हैं जिनके पास कस्टमर आते से ही सबसे पहला सवाल यही होता है कि कितने का है, तो 300 400, वो बोलेंगे कुछ कम करो ना। ये होता है ना, तो किसके किसके पास ये होता है, सबसे पहले आप ये कमेंट ज़रूर कर दीजिए और उसके बाद वीडियोस देखिए। तो ये देखिए, ये जो अभी आप Cake देख रहे हैं ना, मैं बहुत सारी बातें आज आपको बताने वाली हूँ। तो ये Cake मैंने ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोड किए हुए हैं, जितनी भी आप आज Cake मैंने बनाया है ये सबकी वीडियो मैंने मेरे चैनल पे अपलोड किए हुए हैं। बट उनको फ़ोटो चाहिए थे तो मैंने फ़ोटो सेंड किए थे, तब उन्होंने उसमें से सेलेक्ट करके मुझे 9 Cake बताए कि ये वाला ये वाला मुझे चाहिए, तो मैंने बना दिया। और आज मैं इनकी बात नहीं कर रही हूँ, मैं सबकी बात कर रही हूँ। मतलब जितने भी लोग आते हैं ना हम Homebakers के पास, तो उनकी एक ही सवाल होता ही होता है कि कुछ कम करिए ना, इतना कहाँ, दुकान में तो 200 में ही मिल जाता है, 150 में ही Cake मिल जाता है। बट उनको ये समझ में नहीं आता कि दुकान वाले Cake और घर वाले Cake में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। तो कौन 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 ये मानता है कि सच में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है? आपको क्वालिटी में फ़र्क आएगा, क्रीम में, टेस्ट में, हर चीज़ में फ़र्क आता है। पर पता नहीं क्यों लोग समझते नहीं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जिनको फ्रेश चाहिए, टेस्ट अच्छा चाहिए और उनको Homebakers से ही चाहिए, क्योंकि उनको पता है कि घर का बना है तो साफ़ सुथरा होगा और मतलब टेस्ट तो होगा ही होगा, ऐसा मानना है। तो Homebakers को प्लीज़ बढ़ावा दीजिए और उनको काम करने में उनको हेल्प करिए और बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ करने पे उन्हें मजबूर मत करिए, क्योंकि सच में हम लोग बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। तो ये देखिए, जित ये जो आप देख रहे हैं ना, इसकी मैंने 2 वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड की है और आर एलेवन नंबर के नंबर से मैंने पूरी डिज़ाइन बनाई है। तो एक एक करके मैंने सारे Cake को बड़ी ही प्यार से रेडी किया है। ये देखिए कैसा दिख रहा है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा। और जिनको ये पूरी वीडियो देखनी है ना, तो मैंने इसकी दो दो नहीं तीन तीन वीडियोस मैंने अलग अलग कलर में इसे मतलब किया और ये वाला कलर भी मैंने बनाया है और पूरी डिटेल वीडियो इसकी है। और ये देखिए, ये हैं सारे Cake. मैं सुबह से शाम हो गई, मैं दोपहर में मैंने स्टार्ट किया था 9-10 बजे के बाद और ये इतना टाइम लग गया मुझे ये करने के लिए। तो अभी मैं फटाफट से कर लेती हूँ पैक, कि मुझे हंसी भी आ रही है क्योंकि मैं इतना थक गई थी ना कि डब्बा भी पैक नहीं हो रहा था मेरे से, ऐसा हो गया था, लग रहा था कि मतलब कितनी थकी हूँ, ऐसा लग रहा था कोई डंडे से मुझे पीटा है, इतनी मैं थक गई थी।
तो सारे Cake हमने रेडी कर लिए हैं और दोपहर से मैं इसमें ही लगी हुई थी। अभी फाइनली ये हो गया है कंप्लीट और फटाफट से इसे मैं कर दूँगी पैक।
जो दूसरा आप वन के जी का Cake सामने में देख रहे हैं ना, हल्का पीच कलर में, ये मैंने अभी लगातार कंटिन्यू 3 दिन ये Cake बना लिया और वीडियो भी अपलोड कर दिया।
या नगर सेवक हैं या कौन है वो बड़े, वो आ रहे हैं ओपनिंग के लिए, तो आज वहाँ मेरा Cake जा रहा है। और ये Cake वहाँ वही कट करने वाले हैं जो बड़ा वाला आप Cake देख रहे हैं, तो वो कटिंग के लिए स्पेशली। तो आज मैं फटाफट से ये सारे Cake को बंद करके और डिलीवर के लिए अभी वो आने वाली हैं तो आके ले जाएंगी। कोई हाउस वाइफ ही हैं, Homebakers हैं वो भी, जो आज अपनी Cake की उन्होंने शॉप डाली है।
तो फाइनली आज का ऑर्डर मेरा हो
तो बड़ी मुश्किल से मेरा ऑर्डर हो गया है सारा कंप्लीट। अब फटाफट से मैं डब्बे में पैक कर देती हूँ। और ये जो देख रहे हैं ना, ये नॉर्मली अपना वनीला फ्लेवर ही है, लेकिन मैंने उसे थोड़ा सा पिस्ता वाला लुक दिया है और बहुत ही प्यारा लग रहा था, मतलब वाइट और पिस्ता कलर में। और ये मैंने रेड वेलवेट बनाया और ऐसे चॉकलेट वाले मैंने तीन बनाए हैं, तीन हार्ट शेप के चॉकलेट बनाया मैंने, एक वन के जी का बनाया है और पाँच मैंने हाफ़ के जी का राउंड शेप में बनाया। और सबको बना के मैंने अच्छे से कम से कम दो घंटा लगा मुझे, मैंने सबको सेट होने के लिए रख दिया क्योंकि बहुत दूर जा रहे हैं लेके, मतलब मेरे मैं रहती हूँ कल्याण में, वो दीवा में लेके जा रहे हैं तो टाइम लगता है, ट्रैफिक वगैरह बहुत रहता है।
तो मैंने ये सारे डब्बे अच्छे से इधर लगा दिए हैं लाइन से, ताकि जब तक वो आएंगे तब तक ये Cake अच्छे से सेट हो जाएगा। तो आज ये सारे ऑर्डर मैंने कर लिए हैं कंप्लीट, और पहली बार मैंने एक साथ इतने सारे ऑर्डर कंप्लीट किए हैं, तीन छः सात आठ नौ दस। ये पहली बार आज बेकरी में मेरा Cake जा रहा है। आज मैं बहुत ही खुश हूँ और ये खुशी मैं आप लोगों के साथ बांट रही हूँ, तो इससे ज़्यादा और खुशी की बात हो ही नहीं सकती। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए।
तो ना दो के जी वाला Cake मैंने पैक नहीं किया था क्योंकि फ्रिज के अंदर वो आता ही नहीं अगर मैं डब्बे के साथ पैक कर देती तो, इसलिए मैंने उसे सबसे लास्ट में पैक कर दिया। अभी वो आ गए हैं नीचे और मैं और मेरे हस्बैंड जा रहे हैं, मतलब उनको डिलीवर करके आते हैं कि ये देखिए बेचारे मेरे साथ <laughs> वीडियो में आना नहीं चाहते, लेकिन फिर भी मैंने उनको बोला कि प्लीज़ मेरी हेल्प करिए, मैं बार बार ऊपर से नीचे सीढ़ी चढ़ के आऊँगी जाऊँगी तो थक जाऊँगी, ऑलरेडी मैं इतनी थकी हुई हूँ। तो फिर साथ में जाके और पूरा मतलब नीचे देकर आए। तो गाइज़ आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ढेर सारे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो मैं तो एक बार ही नीचे गई, ये बेचारे दो बार तीन बार करके वो नौ Cake लेकर गए नीचे।
सुबह से अभी मैं आई हूँ बैठने के लिए, क्योंकि दोपहर से मैंने स्टार्ट किया है, मतलब दस ग्यारह बारह बजे से घर का काम निपटा के उसके बाद मैंने Cake बनाना स्टार्ट किया। और आज का जो Cake का ऑर्डर था ना वो आया था बेकरी से, मीन्स नौ Cake चाहिए था उनकी, उनके Cake शॉप की ना ओपनिंग थी आज। तो मतलब मुझे इतनी खुशी हो रही थी कि उनके Cake की शॉप की ओपनिंग वो मेरे Cake से होने वाली है, तो इससे और खुशी की बात और कुछ हो ही नहीं सकती। तो नौ Cake उन्होंने दिया था मुझे ऑर्डर। तो इसके पहले ना मैं हर बार ऑर्डर के लिए मना कर देती शॉप वालों से, लेकिन वो एक हाउस वाइफ है जैसे हम लोग नॉर्मल हैं, और उन्होंने खुद का करने के लिए कुछ सोचा है। तो मुझे लगा कि अगर वो थोड़े कम प्राइस भी मुझे देंगे ना तो मुझे चलेगा। अगर कोई बेकरी वाला होता तो शायद मैं इतना कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती, लेकिन वो नॉर्मल हमारे जैसे एक हाउस वाइफ है जिन्होंने कुछ करने की सोची है, और वो करने की सोची है तो हम लोग को थोड़ी मतलब मुझे ऐसा लगा कि मुझे थोड़ी मदद तो मतलब करनी ही चाहिए। अगर वो वो अगर एक अपना पैर आगे बढ़ा रही हैं तो मुझे थोड़ी मदद उनकी करनी चाहिए, मुझे ऐसा लगा। तो जो Cake मैं नॉर्मली थ्री हंड्रेड में देती हूँ सबको, मैंने कभी भी प्राइस में कॉम्प्रोमाइज़ इतना नहीं किया है अपना सामान और ये सबको लेके मैंने थ्री हंड्रेड में हर बार ही Cake दिए और चॉकलेट का थ्री फिफ्टी ऐसा मेरा प्राइस फिक्स है। बट उनको, उन्होंने बोला कि नहीं इतना मतलब करेंगे तो मैं कितने में सेल करूँगी, तो और ऐसे करेंगे तो मेरा कुछ सच में बचता ही नहीं है, क्योंकि डब्बे अपने हो जाते हैं, कितने का अपना डब्बा हो जाता है, बीस पच्चीस रुपये का तो अपना डब्बा, नाइफ़, टैग पूरा मिलाएंगे तो आपको तीस रुपये कम से कम वाला। मेरा डब्बा भी बहुत अच्छी क्वालिटी का, हाइट वाला होता है, हैंगिंग वाला होता है, तो अगर पूरा मिला के मैं तीस रुपये भी लूँ और फिर Cake का प्राइस, और मैंने ये एक Cake ढाई सौ रुपये में दिया है, देखिए मच्छर भी घूम रहा है, तो एक Cake का प्राइस मैंने ढाई सौ रुपये लिया है। तो मेरे कितने बचे, मेरा कोई मतलब कोई भी फ़ायदा नहीं था, मतलब कुछ भी फ़ायदा नहीं था मेरा। लेकिन फिर भी उन्होंने Gokul kitchen का नाम लिया था और वो एक हमारे जैसे अपने जैसे एक हाउस वाइफ नॉर्मल है जिन्होंने करने की कुछ सोची है, तो मुझे लगा कि नहीं उनकी मदद ज़रूर करनी चाहिए। और हर बार तो मैं नहीं दे पाऊँगी उनको, लेकिन इस बार मैंने बना के दे दिया है कि उनकी Cake की ओपनिंग थी और उन्होंने बहुत उसे कहा कि नहीं मेरे Cake की ओपनिंग में Gokul kitchen से ही Cake आएगा, इसलिए मैंने ये बना के दिया। तो नौ Cake मैंने रेडी किए हैं। तो बहुत सारे लोग बोल बोलते भी हैं कि दीदी आप दिखावा मत करना, आप शो ऑफ मत करना, आप जैसी हो वैसी रहना। तो ये प्यार देख के ना मतलब क्या बोलूँ, शब्द नहीं है मेरे पास कि आप लोग इतना मुझे पसंद करते हैं। तो मैं भी आप लोग जैसे एक नॉर्मल से हाउस वाइफ हैं जिसने एक छोटी सी शुरुआत की है कि हम हाउस वाइफ भी कुछ कर सकते हैं, हम हाउस वाइफ भी कुछ कर सकते हैं, हम Homebakers घर से घर में रह के भी Homebakers बन के भी अपनी एक पहचान बना सकते हैं। तो तो मैंने सारे Cake बना लिए और Cake को पैक कर दिया। मच्छर आ रहा है बहुत, खिड़की खुली है ना इसलिए रात हो गया, अभी साढ़े आठ सात पता नहीं कितना बज रहा है, मैंने घड़ी नहीं देखा। तो Cake को पैक करके अच्छे से मैंने फ्रिज में रख दिया। वो आए नहीं है लेने के लिए क्योंकि मॉर्निंग में उनकी ओपनिंग है, तो आठ नौ दस बजे तक कभी भी वो आएंगे लेने के लिए। तो एक Cake की डिलीवरी कर दी है मैंने जो बाहर का ऑर्डर था हमारा, और बाकी का Cake अभी दूँगी। तो आज सुबह से मतलब सुबह से नहीं दोपहर में लगी थी डेढ़ दो बजे के आसपास में, और अभी साढ़े छः सात बजे तक कंटिन्यू में लगी हुई थी। और कमर तो ऐसी दुख रही है कि पूछिए मत, पैर भी बहुत दुख रहा है। अभी खाना बनाने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा, लेकिन खाना बनाना पड़ेगा क्योंकि बनाएंगे नहीं तो खाएंगे क्या। तो खाना वाना बनाऊंगी और खा पी के मस्त सोएंगे। आज कुछ भी नहीं करूँगी, बहुत थक गई हूँ। और अभी कल की एडिटिंग भी करनी है तो सुबह उठ के एडिटिंग करूँगी, अभी तो खा पी के मस्त होंगे बस। तो आप लोग भी खाइए पीजिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और देखते रहिए गोकुल कोर्टयार्ड और Gokul kitchen को। और वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो चलिए मिलते हैं कल। गुड नाइट, शुभ रात्रि, बाय बाय, thank you.